नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary। राकेश टिकैत ने क्या कहा है मुंबई में, क्या पहले उसको सुन लें, क्योंकि इस समय सोशल मीडिया पर यही आवाज और यही क्लिप तैर रही है और उस पर लोगों की तरह-तरह की टिप्पणियां सुनने को मिल रही हैं। पहले जरा सुन लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
वे अपने दिमाग ठीक कर ले भारत सरकार। जो गुंडागर्दी करना चाहते हैं वो गुंडागर्दी नहीं उनकी चलेगी। बहुत झेल लिया किसान ने एक साल। अपने दिमाग ठीक करके एमएसपी पे गारंटी कानून बना दे, नहीं तो हम वे के वे ही हैं। 26 जनवरी कोई दूर नहीं है। फिर ये 26 जनवरी भी यही है और ये देश का 4 लाख ट्रैक्टर भी यही है और ये देश का किसान भी यही है। अपने दिमाग ठीक कर कर बात कर ले।
आपने ध्यान से सुना इन्होंने क्या कहा है? 26 जनवरी भी यही है, करीब है, 4 लाख ट्रैक्टर भी करीब हैं। सरकार अपने दिमाग ठीक कर ले, गुंडागर्दी ना दिखाए, एमएसपी पर गारंटी का कानून बना दे और बात कर ले। पांच बातें। दिमाग सरकार के खराब हैं या इनके खराब हैं? गुंडागर्दी सरकार कर रही है या ये लोग कर रहे हैं? और अगर इस देश का प्रधानमंत्री, ये जो साल भर से यहां लेटे हुए हैं दिल्ली में, इनका अगर सम्मान करते हुए एक सकारात्मक संदेश देने के लिए, जिसका बहुत बड़े वर्ग में एक नकारात्मक संदेश भी चला गया है, अगर कृषि कानून वापस लेने का ऐलान कर रहे हैं, 19 नवंबर को किया था उन्होंने, उसके हफ्ते भर के बाद उनकी कैबिनेट ने उस पर सहमति की मोहर लगा दी।
और कल 29 नवंबर को पार्लियामेंट के शीतकालीन सत्र के पहले ही दिन कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर लोकसभा में इन तीन कृषि कानूनों को वापस लेने की प्रक्रिया शुरू करने वाले हैं। उसका मसौदा भी मेरे पास है। अगर केंद्र सरकार एक सकारात्मक संदेश दे रही है, उदारता का परिचय दे रही है, डे वन से इन पर बल प्रयोग नहीं कर रही है, किसी तरह का वाटर कैनन, किसी तरह की आँसू गैस के गोले, किसी तरह का लाठीचार्ज, किसी तरह की फायरिंग नहीं कर रही है और कृषि कानून वापस लेने का ऐलान कर रही है, तो क्या सरकार इनसे डर गई है? ऐसा लगता है जिस तरह की लैंग्वेज राकेश टिकैत लगातार बोल रहे हैं और सरकार के सिर पर चढ़ कर के नृत्य कर रहे हैं, उससे ऐसा लगता है कि इनके दिमाग सातवें आसमान पर हैं और गुंडागर्दी सरकार नहीं कर रही है। डे वन से गुंडों की भाषा ये लोग बोल रहे हैं। लगातार ये इसी लैंग्वेज में बक्कल उतारने की बात किसने कही थी? दिल्ली क्या तुम्हारे बाप की है, ये किसने कहा था? दिल्ली उसके बाप की होती है जिसको इस देश की जनता दिल्ली पर शासन करने का जनादेश देती है, अधिकार देती है। और वो 2014 में भी मोदी को मिला था, वो जनादेश 2019 में भी मोदी को ही मिला है। और लगातार राज्यों में जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी भारतीय जनता पार्टी को लोगों का आशीर्वाद मिल रहा है, समर्थन मिल रहा है, वो भी इंडिकेट करता है कि ये चाहे लाख आंदोलन चला रहे हों, इन्होंने अराजकता पैदा कर रखी हो, बार-बार कानून तोड़ रहे हों, बार-बार सरकार को धमकियाँ दे रहे हों, 4 लाख ट्रैक्टरों की, 26 जनवरी की, इसके बावजूद देश की जो जनता है वो मोदी सरकार के साथ खड़ी हुई है, भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ी हुई है। मैं आपको बताता हूँ, त्रिपुरा में चौदह नगर निकायों के चुनाव हुए और उनमें से जो 334 कुल मिलाकर के वार्ड्स हैं, उनमें से तीन सौ उनतीस पर भारतीय जनता पार्टी ने कब्जा किया है। 334 में से तीन सौ उनतीस वार्ड्स में और सभी नगर निकायों पर भारतीय जनता पार्टी का ध्वज फहराया है। टीएमसी को पता है आपको कितनी सीटें मिली हैं? सिर्फ एक। वामपंथी दलों का सुपड़ा साफ। और इक्यासी प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग वहां किया था। उनमें से अधिकांश वोट जो है वो भारतीय जनता पार्टी को मिला है। जो पंचायत चुनाव हुए थे पूरे उत्तर प्रदेश में कुछ जगहों को छोड़कर के भारतीय जनता पार्टी का परचम फहराया। यहां तक के इसी आंदोलन के दौरान राजस्थान में जो पंचायतों के चुनाव हुए थे, वहां भी आधे से ज्यादा जिला पंचायतों पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा हुआ, जबकि वहां पर कांग्रेस की सरकार राज्य में काम कर रही है। हैदराबाद में जहां पिछले चुनाव में केवल चार सीटें थी, वो बढ़कर के चवालीस हो गई। पिछले दिनों जो चुनाव हुए हैं उनमें आपने देखा है, बंगाल को छोड़ दें तो बाकी जगह भारतीय जनता पार्टी का परफॉर्मेंस, और बंगाल में भी तीन से सतहत्तर पर पहुंची है। त्रिपुरा में टीएमसी ने भी अपने उम्मीदवार खड़े किए थे, एक सीट, तीन सौ चौंतीस में से एक सीट। और ये जो ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल के बाहर राज्यों में घूम रही हैं, प्रधानमंत्री बनना चाहती हैं 2024 में, नरेंद्र मोदी को और भारतीय जनता पार्टी को हरा करके प्रधानमंत्री बनना चाहती हैं। क्या हुआ त्रिपुरा में? पश्चिम बंगाल के बाहर इनका कहीं कुछ नहीं है। और पश्चिम बंगाल में भी जिस तरीके से वोटों का ध्रुवीकरण कराया गया, जो गुंडागर्दी चुनाव से पहले चुनाव के बाद देखने को मिली, जिस तरीके से वहां तमाम संस्थाओं को पंगु बना करके रखा, उसका नतीजा तो यही होना था।
लेकिन धमकियाँ वो किसको मिल रही हैं? केंद्र अपना दिमाग ठीक कर ले और एमएसपी पर कानूनी गारंटी दे दे, नहीं तो 26 जनवरी भी दूर नहीं है, 4 लाख ट्रैक्टर भी दूर नहीं है। एक ऐसी केंद्र सरकार, एक ऐसे प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री कौन? नरेंद्र मोदी, और वो भी दुनिया में जितने देश हैं और जो प्रमुख 13 देशों के राष्ट्र प्रमुख हैं, उनमें सर्वाधिक लोकप्रियता, ग्लोबल रेटिंग नरेंद्र मोदी की। और ये किस लैंग्वेज में बात करते हैं प्रधानमंत्री के बारे में मीडिया से, ऑन कैमरा? ऐसा कभी किसी देश में कोई सरकार बर्दाश्त करेगी कि एक इतने लोकप्रिय प्रधानमंत्री के बारे में इतनी निचले स्तर की गंदी जबान का प्रयोग करे कोई आदमी और लगातार करे और टेलीविजन चैनल उसको प्रसारित करते रहें, और ऊपर से यह कहा जाए कि साहब बोलने की आजादी नहीं है देश में, अभिव्यक्ति की आजादी नहीं है, असहिष्णु है सरकार। असहिष्णुता की, अभिव्यक्ति की आजादी की परिभाषा क्या है, मेरे विचार से फिर से तय करने की जरूरत है इस देश में। और ये जो धमकी दे रहे हैं कि 26 जनवरी दूर नहीं है, पिछली 26 जनवरी को जो कुछ हुआ था या जो कुछ कराया गया था, इसका तो सीधा मतलब ये है ना कि ये फिर से पिछली 26 जनवरी को याद दिलाने की कोशिश कर रहे हैं सरकार को, या सरकार को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं कि या तो आप वो कर दीजिए जो हम मांग रहे हैं, यानी एमएसपी की कानूनी गारंटी दे दीजिए। तीन कानून तो आप निरस्त कर रहे हो, वापस ले रहे हो, एमएसपी पर आप गारंटी दीजिए, कानूनी गारंटी दीजिए, नहीं तो 26 जनवरी फिर आ रही है और 4 लाख ट्रैक्टर हम दिल्ली में फिर बुला लेंगे। ये लगभग वैसा ही है जैसा जम्मू कश्मीर को लेकर के पाकिस्तान भारत अब तक भारत को डराता रहा है, ये कहकर के कि या तो आप जम्मू कश्मीर पर हमारी शर्तें मान लीजिए, हमारी बात मान लीजिए, श्रीनगर से लेकर के लद्दाख तक सब हमारे हवाले कर दीजिए, नहीं तो हम आतंकवाद भी जारी रखेंगे और हम परमाणु शक्ति तो हैं ही और हमने कोई चूड़ियाँ नहीं पहन रखी है, आप अगर हमें छेड़ेंगे तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं। इसी अंदाज में पाकिस्तान भारत को, भारत से इससे पहली सरकारों को धमकाता रहा है, ब्लैकमेल करने की कोशिश करता रहा है। लेकिन 2014 के बाद पाकिस्तान की भीगी बिल्ली बनी हुई है। वहाँ चाहे नवाज शरीफ रहे हों, चाहे इमरान खान हैं, वो बयानबाजी चाहे जो कर लें, लेकिन उनको पता है उड़ी होगा तो सर्जिकल स्ट्राइक होगी, पुलवामा होगा तो एयर स्ट्राइक होगी, और कुछ और गुस्ताखी करेंगे तो फिर पता नहीं क्या होगा। इसलिए पाकिस्तान इनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं कर रही है केंद्र सरकार? अगर हम इनकी पाकिस्तान से तुलना कर रहे हैं, पाकिस्तान की कश्मीर को लेकर के ब्लैकमेलिंग से इनकी ब्लैकमेलिंग की तुलना कर रहे हैं, तो बस अंतर इस बात का है कि वो पाकिस्तान है और ये हिंदुस्तान के ही नागरिक हैं और खुद को किसानों का नेता बताते हैं। और इनके कहने पर, इनके उकसावे और बहकावे पर बहुत सारे मासूम आम किसान भी इनके धरना स्थलों पर पहुँच जाते हैं और उन्हीं की आड़ लेकर के ये किन्हीं ताकतों से सुपारी लेकर के इस तरह के कर्म कांडों में लिप्त हैं। और सबसे बड़ा जो खलनायक का रोल इस पूरे प्रकरण में किसी ने निभाया है तो वो है इंडियन मीडिया। एक ऐसे व्यक्ति को जिसके पास ना जबान ठीक से है, ना शब्दों का चयन वो ठीक तरीके से कर सकता है, ना दस सेंटेंस सामान्य होकर के बात कर सकता है, बोल सकता है, ना जिसको ये समझ है कि इस देश का दोबारा से पूर्ण बहुमत प्राप्त प्रधानमंत्री से, प्रधानमंत्री के बारे में किस तरीके से बात की जानी चाहिए, ऐसे व्यक्ति को इस देश के इस मीडिया ने महानायक बनाया हुआ है, महानायक। वो कहीं भी जाता है, उसके पीछे पीछे कैमरामैन पहुँच जाते हैं, उनके नौ सीखिए ना समझ पत्रकार पहुँच जाते हैं, जिनको पत्रकार कहना भी मेरे विचार से कोई अच्छी बात नहीं मैं मानता हूँ। ये पत्रकार भी नहीं है, इनको तमाशा करना है, इनको मोदी को गाली देते हुए लोगों को प्रसारित करना है, ऐसे लोगों को ढूंढना है जो मोदी को गाली देता हुआ हो और फिर बिना काट छांट के उसको प्रसारित भी करते हैं। तो एक ऐसा व्यक्ति जो खुले आम 26 जनवरी की धमकी दे रहा हो, किस 26 जनवरी की? जब इन्होंने दिल्ली में तांडव मचाया था, दिल्ली पुलिस को दी गई अंडरटेकिंग को इन्होंने तोड़ दिया था और तोड़ा ही नहीं था, उन रूट्स पर जा अपने ट्रैक्टर दौड़ाए थे, घोड़े दौड़ाए थे, जिनकी परमिशन इनको नहीं थी। जिस लाल किले पर उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के अब तक जितने प्रधानमंत्री हुए हैं, उन्होंने हर 15 अगस्त को तिरंगा फहराया है और राष्ट्र के नाम संबोधित किया है, उस तिरंगे पर इन्होंने कब्जा किया। इस अंदाज में किया जैसे लाल किला कोई ऐतिहासिक इमारत ना होकर के इनके लिए कोई खिलौना हो। जैसे अमेरिका में कैपिटल हिल पर ब्लैक लाइव्स मैटर वालों ने एक तरीके से अटैक करके कब्जा किया था, उसकी दीवारों पर चढ़ गए थे, वैसे ही सीन इन्होंने पिछली 26 जनवरी को यहाँ दिल्ली में लाल किले पर उपस्थित कर दिए थे। ऐसा क्यों हुआ, क्यों करने दिया गया? बहुत सारे लोग हैं जो इस बात को लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह को क्रिटिसाइज करते हैं कि उन्होंने बार-बार इस तरह की हिंसा करने वालों को, कानून तोड़ने वालों को सबक क्यों नहीं सिखाया, शिक्षा क्यों नहीं दी, कानून के शिकंजे में क्यों नहीं कसा? क्योंकि सरकार के पास वो सूचनाएँ थी जो हमारे और आपके पास नहीं होती हैं।
इनके हर इस तरह के कर्म कांड के पीछे एक बहुत बड़ी साजिश रही है। देश के भीतर भी और देश के बाहर भी कुछ ऐसी ताकतें बैठी हुई हैं जो यहाँ दंगे कराना चाहती हैं, जो हिंसा कराना चाहती हैं, जो भोले भाले किसानों का खून बहाना चाहती हैं और उस पर फिर देश विदेश में भौंडी सियासत करना चाहती हैं। और ये उनके मोहरे हैं। इनको चूंकि मीडिया का चस्का लग गया है, मीडिया में आने का, इसी तरह की धमकियां देकर के सुर्खियां बटोरने का और अपने आकाओं को खुश करने का, इसलिए ये भी मीडिया के हाथों में खुल करके खेल रहे हैं। बहुत सारे एंकर इनको कहते हैं जब इंटरव्यू शुरू करते हैं कि इस देश में कुछ ही समय में इतनी लोकप्रियता किसी ने हासिल नहीं की जितनी राकेश टिकैत ने कर ली है। इसे लोकप्रियता कहते हैं। लोकप्रिय की परिभाषा क्या है? लोकप्रियता अगर राकेश टिकैत, जिनको अपने पूरे मुजफ्फरनगर जिले में भी सारे लोग सम्मान नहीं देते हैं, खुद इनकी सिसोली गांव में भी इनके खिलाफ बोलने वाले हैं, अगर आपने उनको रोज अपने टेलीविजन पर्दे पर बैठा बैठा करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस को गालियां दिलवा करके एक पहचान दिला दी है कि ये बदजुबान आदमी है, ये किसी के बारे में कुछ भी कर सकता है, ये प्रधानमंत्री को भी धमका सकता है कि दिमाग ठीक कर लो, ये काम कर दो, नहीं तो हम ये कर देंगे। ऐसे आदमी को आप लोकप्रिय कहेंगे? जो हाल है, जब प्रधानमंत्री ने 19 नवंबर को कृषि कानून वापस लेने के लिए राष्ट्र को संबोधित किया, उस दिन और उसके बाद कई दिन तक मुझे बहुत सारे लोगों के मैसेज आते रहे कि आप प्रधानमंत्री का बचाव क्यों करते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री ने ठीक नहीं किया है।
ये मुट्ठी भर लोग हैं जो पॉलिटिकल मोटिवेटेड होकर के इन कानूनों का गलत तरीके से विरोध कर रहे हैं। उन 80 या 88 प्रतिशत किसानों का क्या जिनके लिए ये कानून बनाए गए थे, क्या उनको फांसी दे दी जाए जिनके फायदे के लिए ये कानून लाए गए थे? और सरकार क्या इतनी कायर हो गई है, या मोदी जी या अमित शाह इतने डरपोक हो गए हैं कि इस भय से कि अगर ये कानून वापस नहीं लिए गए तो ये कोई बहुत बड़ी हिंसा फैला देंगे, कोई सामाजिक वैमनस्य पैदा कर देंगे, हिंदुओं सिखों को लड़ा देंगे, या सेना में जो सिख कम्युनिटी के हमारे जवान या अधिकारी हैं उनको बरगला देंगे। क्या उनको अपनी फौज पर, अपने जवानों पर, अपने देश के नागरिकों पर भरोसा नहीं रह गया है? तमाम तरह की बातें, क्योंकि यही सब कारण गिनाए गए कि इस तरह की इंटेलिजेंस इनपुट्स हैं। लेकिन प्रधानमंत्री ने शायद यह सोच करके कि पूरे देश में सामाजिक जो सद्भावना है वो ना बिगड़े, इसलिए एक ऐसा स्टेप लिया जिसके लिए उनके अपने चाहने वालों का भी उनको कोप भाजन बनना पड़ा, उनकी नाराजगी झेलनी पड़ी। और बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं, वो नाजायज नहीं है, वो सही हैं। सब जानते हैं कि इन कृषि कानूनों में कुछ भी गलत नहीं है, फिर भी अगर वापस लेना पड़ा है तो कोई तो वजह होगी जिसकी वजह से एक मजबूत प्रधानमंत्री को कमजोर होकर के माफी मांगते हुए, देश से माफी मांगते हुए इन कृषि कानूनों को वापस लेना पड़ा। लेकिन इनकी तरफ से क्या जेस्चर है, इनकी तरफ से क्या शो किया जा रहा है? ये जिस लैंग्वेज में बात कर रहे हैं उससे ये ये शो कर रहे हैं कि जैसे इन्होंने प्रधानमंत्री को, इस देश के प्रधानमंत्री को डरा दिया है, झुका दिया है, घुटनों पर बैठा दिया है, नाक रगड़वा दी है उनकी। और अब उसी पाकिस्तानी शैली में धमकी देने की कोशिश कर रहे हैं प्रधानमंत्री को कि आप या तो एमएसपी की कानूनी गारंटी दे दीजिए, नहीं तो 26 जनवरी भी आ रही है, करीब है, और 4 लाख ट्रैक्टर भी तैयार हैं। इससे आगे की सुनिए।
अभी सिंघू बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोर्चा के लीडर्स की बैठक हुई। उसमें 29 नवंबर का, यानी कल आने वाले 29 नवंबर का जो इनका ट्रैक्टर मार्च था, उसको स्थगित कर दिया गया। एक सकारात्मक संदेश देने के लिए। और अगली बैठक 4 दिसंबर को बुलाई गई। संकेत ये हैं, 4 दिसंबर से पहले सरकार इन कानूनों को वापस ले लेगी, औपचारिकताएँ पूरी हो जाएँगी, राष्ट्रपति की भी स्वीकृति मिल जाएगी। 4 दिसंबर को यह बैठक करके आंदोलन के स्वरूप को बदल देंगे। बहुत संभव है यहाँ से इनकी वापसी हो जाए। लेकिन आप जानते हैं कि राकेश टिकैत ने अपने लोगों को, यानी भारतीय किसान यूनियन टिकैत के लोगों को क्या संदेश दिया है? रोजाना 500 लोग गाजीपुर बॉर्डर पर पहुँचे। यानी संयुक्त किसान मोर्चा जो फैसला ले रहा है, ये उस फैसले के साथ भी खड़े हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। संयुक्त किसान मोर्चा में जो पंजाब की लीडरशिप है, उसका कहना है कि एक सम्मानजनक समय है, हमारी एक बड़ी मांग मान ली गई है, अब हमें पीछे कदम लेने चाहिए, अपने घरों को वापस लौटना चाहिए। लेकिन राकेश टिकैत वापस लौटने को तैयार नहीं है। तो किसके इशारे पर यहाँ बैठे हैं? किसके मनोरथ पूरे कर रहे हैं? किसकी सियासत आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं? और जिस लैंग्वेज में ये बात कर रहे हैं, ये लैंग्वेज किसी आंदोलनकारी की तो नहीं हो सकती है, किसी समझदार व्यक्ति की तो नहीं हो सकती है। कोई भी सरकार हो, सरकार के पास बहुत बड़ी ताकत होती है, सरकार के पास बहुत सारी एजेंसियाँ भी होती हैं, सरकार के पास बहुत लंबे लंबे कानून के हाथ भी होते हैं। और ये हमने अतीत में कई सरकारों के कार्यकाल में देखा है, देखा है।
तो आंदोलन जब चलते हैं, सामने जब भीड़ होती है, सुर्खियों में जब आप आते हैं, आपके अनकट बयान जो है वो प्रसारित कर दिए जाते हैं, प्रकाशित कर दिए जाते हैं, तो कई बार कुछ लीडर्स के दिमाग खराब हो जाते हैं। तो मुझे लगता है कि दिमाग सरकार को ठीक करने की जरूरत नहीं है। सरकार ने तो अपनों की नाराजगी, अपनों का क्रोध झेल करके इनकी मांग मानी है जो बेजा मांग थी, जिसको आप सही मांग नहीं कह सकते हैं। और हमारे मित्र हैं प्रदीप सिंह, उन्होंने एक वीडियो बनाया था जब ये कानून वापस लेने का ऐलान प्रधानमंत्री ने किया था। उन्होंने शीर्षक ही ये लगाया था कि सच हार गया और झूठ जीत गया। ये झूठ ही तो है, इनको काले कानून बताना। इनमें काला क्या है, ये 26-27 नवंबर 2020 से लेकर के आज 28 नवंबर 2021 है, इस एक साल में नहीं बता पाए कि इन कानूनों में काला क्या है और इनमें किसानों के खिलाफ क्या है। तो एक झूठ था जिसकी जीत हो गई अल्टीमेटली, और जो सच था जिसके बारे में प्रधानमंत्री ने राष्ट्र को संबोधित करते हुए कहा था कि दिए की लो की पवित्रता की तरह सच्चे मन से हमने ये कानून बनाए थे किसानों की बेहतरी के लिए, उनकी उपज का लाभकारी मूल्य दिलाने के लिए। लेकिन जो हुआ और उसके बाद जो इनका रुख है, इससे ये फिर से साबित हो रहा है कि ये लोग किसानों के हितों में आंदोलन नहीं चला रहे हैं। ये 80-88% छोटे मझोले सीमांत किसान के खिलाफ आंदोलन चला रहे हैं, उनके हितों के खिलाफ आंदोलन चला रहे हैं, मोदी सरकार के खिलाफ आंदोलन चला रहे हैं। और ये किसान आंदोलन नहीं है, सियासी आंदोलन है। 26 जनवरी को बिल्कुल ठीक कहा था जी न्यूज पर, उन्होंने कहा था कि आप एक मांग पूरी करेंगे, दो करेंगे, पांच करेंगे, दस करेंगे, पंद्रह करेंगे, ये मांगों का सिलसिला बढ़ता चला जाएगा। और अल्टीमेटली तो ये फिर लास्ट में कहेंगे कि हम तब ये आंदोलन खत्म करेंगे जब आप जम्मू कश्मीर से 370 हटा देंगे और प्रधानमंत्री पद से नरेंद्र मोदी इस्तीफा दे देंगे।
सुधीर का, सुधीर चौधरी का वो वीडियो सोशल मीडिया पर है और वही सारी बातें सही सिद्ध होती जा रही हैं। कब तक मोदी सरकार इनको इस तरह की धमकियाँ देने की आज़ादी देती रहेगी, ये भी देखना है। क्योंकि सरकार की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सहनशीलता तो पूरा देश भी देख रहा है, उनके समर्थक भी देख रहे हैं और विदेश भी देख रहा है। वरना प्रधानमंत्री के पास तो बहुत सारी ताकतें होती हैं और जिस जिस तरह के कर्मकांड हो चुके हैं इस आंदोलन के दौरान, उसमें तो इनको हटा करके या तो अंदर डालने या इनके घरों को भेजने का विकल्प सरकार के पास था, लेकिन वो ऐसा नहीं करना चाहती है, क्योंकि इस सरकार में और इससे पहले की उस सरकार में यही अंतर है जिसने शांतिपूर्ण तरीके से रामलीला मैदान में आराम से सो रहे स्वामी रामदेव और उनके समर्थकों को रात को बिजली काट करके अंधेरे में लाठी चार्ज और आँसू गैस के गोले छोड़ करके भगाया था यहाँ से, और उनको रामलीला मैदान में आए हुए दस दिन भी नहीं बीते थे। ये तो एक साल तक बैठे रहे, दिल्ली के गले को दबा करके बैठे रहे चार मोर्चों पर, तीन मोर्चों पर, लेकिन मोदी सरकार ने तो इनको हटाने की कोशिश नहीं की, इनकी बिजली नहीं काटी, इनके पानी के कनेक्शन नहीं काटे। यही अंतर है उस सरकार में और इस सरकार में। और इस सरकार में ज्यादा सहनशीलता है, ज्यादा लोकतांत्रिक तरीके से चलने वाले आंदोलनों को ना कुचलने देने की प्रवृत्ति है। शायद इसीलिए ये अब धमकी देने पर उतर गए हैं। और पता है सबसे बड़ी पीड़ा इनकी क्या है? इनकी सबसे बड़ी पीड़ा ये है कि 11 दौर की बातचीत करने के बाद मोदी सरकार ने इनको 22 जनवरी के बाद बातचीत के लिए बुलाया ही नहीं। और अब भी प्रधानमंत्री मोदी ने बिना इनसे बात किए अपनी तरफ से ही कृषि कानून वापस लेने का ऐलान कर दिया, जबकि ये लोग चाहते थे कि हम जाएँ, हम इनसे फिर कई दौर की बातचीत करें, कृषि मंत्री को घेरे रखें, बैठाए रखें, तरह-तरह की बातें करें उनसे, और तीन कृषि कानून वापसी के लिए सरकार अगर तैयार होती भी तो उससे पहले और कई मांगे इनको मनवानी थी।
जिनमें वो हजारों मुकदमे भी हैं जो इस आंदोलन के दौरान इन्होंने कानून जगह-जगह तोड़े हैं और उसके वशीभूत होकर के सरकार को इनके खिलाफ कानूनी मुकदमे कायम करने पड़े हैं। तो बहुत सारे इनके अरमान इनके दिल में रह गए हैं। इनको लगता है कि प्रधानमंत्री ने तो एक तरफा ऐलान कर दिया, तो ये भी हमारा अपमान है। जबकि इन्हीं में से कई नेता कह नेता कह रहे हैं कि सरकार ने एक बड़ा डिसीजन लिया है, ये हमारे सम्मान की बात है, ये हमारी जीत है, हमें अब अपने घरों को लौटना चाहिए। अगले कुछ दिन बताएंगे कि ये राजी खुशी अपने घरों को लौटेंगे या कुछ इनाम लेकर के यहां से जाएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली फिर सरकार के पास भी कोई और रास्ता बचता नहीं है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।